नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए अब हम बात करते हैं असल जीवन में आयतन का क्या अर्थ है इस बात को समझने की। तो यहाँ पे मैंने आपको एक ये लड़की दिखाई है खड़ी हुई और इसकी जो लंबाई है, ऊंचाई है, वो एक दशमलव आठ मीटर है या फिर 180 सेंटीमीटर है। आप इसको समझ सकते हैं कि 200 मीटर में कुल 20 सेंटीमीटर ही कम है। ठीक है, अब मैं आपको ये समझाना चाह रही हूँ कि अगर आप आयतन की बात कर रहे हैं तो आयतन का असल मान क्या होगा। अब जैसे ये डब्बा है और मैंने ये कहा कि इस डब्बे की ऊंचाई, लंबाई, चौड़ाई सब एक मीटर है, तो आप देख सकते हैं कि अगर इसी तल से मैंने एक रेखा खींची तो इसकी ऊंचाई एक मीटर होगी। और अगर मैं इस लड़की की ऊंचाई के संदर्भ में बात करूँ तो वो इस लड़की के कमर के कुछ ऊपरी हिस्से तक की ऊंचाई होगी। ठीक है, अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछती हूँ कि अगर मैंने इस डब्बे के आयतन की बात करी तो क्योंकि ये डब्बा जो है, मान लीजिए मैंने कहा कि एक मीटर लंबा, एक मीटर चौड़ा और एक मीटर ऊँचा है, तो इसमें आप कितने लीटर दूध भर सकते हैं? तो आप देखिए मैंने प्रश्न को किस तरीके से परिवर्तित कर दिया कि अभी तक तो मैं जो है लंबाई, ऊंचाई, चौड़ाई की बात कर रही हूं मीटर में, और मैंने अब आपसे प्रश्न पूछ लिया कि आप इसमें कितना लीटर दूध भर सकते हैं। इसका मतलब कि जो हमारे पास किसी भी एक डब्बे की आयतन मीटर क्यूब में या फिर मैं कहूं घन मीटर में होती है, घन मात्रक में होती है, उसका सीधा सीधा जो एक संबंध है वो इस तरीके की यहाँ पे जो आपको इकाई दी गई है मिली लीटर इससे होती है, या फिर मैं कहूं लीटर इससे होती है। तो यानी मीटर क्यूब यानी घन मात्रक और लीटर दोनों एक ही चीज की दो अलग-अलग इकाइयाँ हैं। अब आइए इस बात का मतलब समझें कि अगर एक लीटर का कोई दूध का पैकेट है और एक मीटर क्यूब का मेरे पास कोई बड़ा डब्बा है तो इन दोनों के आयतन में क्या संबंध होगा। तो आप सोचिए, एक बार सिर्फ इस बात की कल्पना करिए कि हमारे पास एक इतना बड़ा डब्बा है जो कि एक मीटर ऊंचा, एक मीटर लंबा और एक मीटर चौड़ा है, तो उसमें आप कितने दूध के पैकेट इस तरीके से फाड़ फाड़ के डालते जाएंगे और इसमें दूध भरते जाएंगे। तो अगर आपका उत्तर एक है तो आप जानते हैं कि गलत है, एक से तो बहुत ज्यादा हम पैकेट इसमें डाल सकते हैं। अगर आपका उत्तर दस है तो भी आप कम सोच रहे हैं, आप और डाल सकते हैं। क्या उत्तर सौ है? नहीं, उत्तर है हजार। इसका आशय ये हुआ कि एक मीटर क्यूब जो है वो हजार लीटर का दूध यहाँ पे स्टोर कर सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम समझते हैं कि किसी एक डब्बे की और उसके अंदर दिया हुआ तरल पदार्थ की जो मात्रा है उसका संबंध किस प्रकार से होता है। मैं आपको एक इसका बहुत ही विशेष उदाहरण बताती हूँ जो कि हमारे रोजमर्रा के जीवन में होता है और हम इसको बहुत ज्यादा समझ भी नहीं पाते। जैसे कि कभी-कभी अगर हम तेल वगैरह मार्केट से खरीदें, जैसे मैंने यहाँ पे आपको अपने घर की एक तेल की शीशी दिखाई है और आप देख सकते हैं कि इस तेल की शीशी में क्या लिखा है। अगर मैं आपको थोड़ा सा और यहाँ पे जूम करके दिखाऊं तो आप देख पाएंगे कि तेल की शीशी में लिखा हुआ है नेट कंटेंट दो लीटर। तो लीटर में तो ये दो लीटर है और वजन में 1820 ग्राम है। तो याद रखिए कि जब आप मार्केट से कोई तरल पदार्थ इस प्रकार का खरीदते हैं और दो लीटर कहते हैं तो वो दो किलोग्राम के बराबर नहीं है। दो लीटर, इसका मतलब कि इसकी जो है वो मात्रा, इस तेल की मात्रा दो लीटर नाप करके इस डब्बे में भरी गई है। इसका ये अर्थ बिल्कुल भी नहीं है कि इसको तराजू पे रख करके दो किलो तौला गया है। तो इस तरीके की जो चीजें हैं वो आपको समझनी चाहिए कि क्यों हमारे पास जो आयतन का मान है उसका करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आइए एक बार देखेंगे हमारे आसपास जो चीजें हैं उनकी असल आयतन के मान किस प्रकार से हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं लंबाई मात्र किसी एक चीज की कहूं कि 10 मिलीमीटर है, एक सेंटीमीटर की लंबाई है, तो अगर एक सेंटीमीटर लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कर दूं तो आयतन हो गई। तो एक सेंटीमीटर क्यूब का क्या मतलब हुआ? ए, एक सेंटीमीटर इंटू एक सेंटीमीटर इंटू एक सेंटीमीटर, और फिर जब हम इसको गुणा करेंगे मिलीमीटर में परिवर्तित करके तो 10 मिलीमीटर इंटू 10 मिलीमीटर इंटू 10 मिलीमीटर, जो कि हो जाएगा हजार मिलीमीटर क्यूब। और हजार मिलीमीटर क्यूब किसके बराबर होता है? एक मिलीलीटर के।
और अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आपने एक मिलीलीटर की आयतन की कोई चीज देखी है, कोई युक्ति ऐसी देखी है जिसकी मात्रा एक मिलीलीटर हो? तो हाँ, आपने देखा होगा कि बच्चों को दवाई पिलाने वाला जो ड्रॉपर होता है या फिर कई बार कान में, आंख में दवाई डालने वाला जो ड्रॉपर होता है, उसकी जो मात्रा है, उसकी जो आयतन है वो कितनी होती है? एक मिलीलीटर। इसी प्रकार से अगर मैं एक डेसीमीटर की बात करूं तो वो दस सेंटीमीटर के बराबर होगा और एक डेसीमीटर की आयतन मात्रा की बात करूं तो वो एक लीटर के बराबर हो जाएगा। लगभग लगभग इस तरीके का अगर आप एक दूध का पैकेट देखें तो इसकी भी जो आयतन है वो एक लीटर है। फिर अगर एक मीटर की बात करें तो वो दस सेंटीमीटर के बराबर होता है और अगर हम लीटर में निकालें तो वो हजार लीटर हो गया। तो हजार लीटर की कौन सी चीज हम अपने आसपास देख सकते हैं? हजार लीटर की बहुत सारी चीजें देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको दिखाया गया है कि एक मीटर क्यूब का सामान जो है वो कितना बड़ा होगा एक जगह पे। तो ये जो यहाँ पे युवक खड़ा है इसकी ऊंचाई भी लगभग दो मीटर है और आप देख सकते हैं कि एक मीटर की ऊंचाई, एक मीटर की लंबाई और एक मीटर की चौड़ाई के ये डब्बे जो हैं इनकी कुल आयतन कितनी हो जाएगी? एक मीटर क्यूब। और अगर आप इसमें कोई तरल पदार्थ भरेंगे तो वो हजार लीटर के बराबर होगा। फिर एक मीटर जो है वो सौ सेंटीमीटर के भी बराबर होता है, तो इसी मात्रा को हम सेंटीमीटर क्यूब में अगर निकालेंगे, सेंटीमीटर के घन मात्रक में निकालेंगे तो दस की घात छह के बराबर आ जाएगा। और हजार लीटर की क्या चीज हम अपने आसपास देखते हैं? अपने घर में एक पानी की टंकी, जिससे पूरे परिवार का काम चल जाता है एक दैनिक अवस्था में, है ना। तो इस प्रकार से हमने देखा कि एक लीटर जो है वो हजार एम एल के बराबर है और एक किलो लीटर जो है वो हजार लीटर के बराबर है। तो इस प्रकार से आपको असल जीवन में कैसे इन मात्राओं का प्रयोग हो रहा है ये समझना बहुत ही आवश्यक है। और मैं फिर से आपको बताती हूँ कि जो घन मात्रक है लंबाई का और जो मिलीलीटर, लीटर वगैरह ये जितनी भी इकाइयां हैं ये सारी आयतन की इकाइयां हैं। यहाँ पे वजन से कोई भी लेना देना नहीं है, वजन की बात नहीं हो रही है, सिर्फ आयतन की बात हो रही है।